Hello friends, welcome and welcome back to my channel. How are you all? I hope you all are doing well. So Diwali और होली में बनने वाली sakkarpare की रेसिपी आज मैं आप लोग के साथ शेयर करने जा रही हूँ, जिसको बनाना बहुत ही इजी है और क्विक बन के रेडी हो जाता है। साथ में ही मैं आप लोगों के साथ इसका सीक्रेट इंग्रेडिएंट बताऊंगी, तो लास्ट तक ज़रूर देखें। चलिए शुरू करते हैं इसको बनाना। तो यहाँ पर मैंने एक बाउल ले लिया है बड़ा, राजधानी मैदा मैं ले रही हूँ, आप कोई सा भी ले सकते हैं। तो इसमें मैं इसको ऐड करूँगी लगभग साढ़े तीन सौ से चार सौ ग्राम मैं ले रही हूँ। आप लोग चाहें कितना भी क्वांटिटी का बनाएं उसके अकॉर्डिंग आप मेज़रमेंट ले सकते हैं। यहाँ पर मैंने पिंच ऑफ सॉल्ट ऐड किया है, तो यही है मेरा सीक्रेट इंग्रेडिएंट। इससे जो मीठे वाले sakkarpare होते हैं ना, उसका जो टेस्ट होता है ना, वो दो गुना बढ़ जाता है। उसके बाद हमें लेना है जितना हमने मैदा लिया है उसका एक चौथाई पार्ट हमें यहाँ पर घी लेना होता है। तो मैंने जैसे 400 ग्राम लिया है मैदा, तो मैं यहाँ पर 100 ग्राम से लगभग थोड़ा सा ज़्यादा ही लूँगी। उसके बाद इसको अच्छे से इस तरीके से मैश कर लेना है। मिक्स करने के बाद जब ये अच्छे से बनने लग जाए, उसके बाद हल्के हल्के हाथों से हमें थोड़ा थोड़ा सा पानी बीच में ऐड करके इसको सॉफ्ट डो बना लेना है। उसके बाद हम इसमें थोड़ा सा घी ऐड करेंगे और उस आटे को चिकना कर लेंगे। आप चाहें तो इसमें आप तिल के दाने भी ऐड कर सकते हैं। तो चलिए अभी देखिए मैं इस तरीके से फिंगर प्रेस कर रही हूँ और ऊपर आटा उठ के आ रहा है, इसका मतलब परफेक्ट लग गया है। तो इसको मैंने 20 मिनट्स के लिए रेस्ट करने के लिए छोड़ दिया था और अब मैं इसके इस तरीके से सेम साइज़ के मैं इस तरीके से रोल करके गोले बना लूँगी। तो इस तरीके से मैं 4 गोले बनाऊँगी। तो थोड़े इक्वल पार्ट में मैं इस तरीके से डिवाइड, डिवाइड कर ले रही हूँ। तो मोटा-मोटा इसकी जो, अ, अ, रोटी होती है वो मोटी मिलती है, इसलिए मैंने थोड़ा सा बड़े-बड़े साइज़ के लिए हैं इस तरीके से। तो मैं बड़े-बड़े बना के जल्दी जल्दी से फिनिश करने वाली हूँ। तो चलिए यहाँ पर मैंने ले लिया है रोलिंग बोर्ड और इस तरीके से मैंने इसको ल-, पतला कर लिया है और फैलाने के बाद हल्का सा मैंने सॉफ्ट हाथों से आटा थोड़ा सा मैंने मैदा ले लिया है, जिसको लगाने से क्या होगा ना, ईजिली रिमूव हो जाएगा कट करने के बाद। तो अब मैं इसकी करूँगी कटिंग। तो मैंने इसको मोटा-मोटा सा बेल के रेडी किया है, आप लोग देख सकते हो। तो जितनी मोटी पूड़ी होती है लगभग उतना या उससे थोड़ा सा ज़्यादा। उसके बाद अब हम इसकी कटिंग करेंगे। तो मैंने यहाँ पर फ्लैट नाइफ ले लिया है
और अब मैं इसको स्क्वायर कट में कट करने वाली हूँ। आप चाहें तो इसको अपनी किसी भी मनपसंद शेप दे सकते हैं या फिर डायमंड शेप का भी आप कट कर सकते हैं। तो मैंने सिंपली इस तरीके से स्क्वायर शेप में काटा है, आप लोग देख सकते हो। छोटे-छोटे से मैंने इसको कटिंग की है, बहुत बड़ा नहीं कट किया है। और अब मैं इसको सारा जो है रिमूव कर लूँगी और एक साथ में इस तरीके से रख दूँगी। तो ये बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। तो आप एक के ऊपर एक भी डाल देंगे ना, जब आप फ्राई करेंगे ना तो ये ईजिली सारे रिमूव हो जाते हैं। वो भी मैं आप लोग को करके दिखा दूंगी। या फिर आप हल्का सा आटा लगाइए और इस तरीके से आप उठा कर रख दीजिए, तो बाद में ये ईजिली सारे रिमूव हो जाएंगे। और चलिए अभी एक और मैं इस तरीके से बेल करके दिखा देती हूँ। इसमें कुछ और भी मैं ऐड करूँगी। तो मैंने इस तरीके से थोड़ा सा रोल कर लिया है।
तो इसको हम अच्छे से बेल लेंगे सबसे पहले। जिस तरीके से हम पूड़ी बेलते हैं उससे मोटा ही रखना है, आप लोग देख सकते हो, थिक रखना है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया है जो वाइट तिल आते हैं मार्केट में, वो मैंने ले लिया है, घर पे सबके अवेलेबल होता है, नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं। उसके बाद उसको अच्छे से उसमें की कोटिंग करके मैंने हल्का सा बेलन से और पतला कर दिया है। उसके बाद मैं इसको स्क्वायर शेप में इस तरीके से कट कर रही हूँ। तो मोटा है, पतले का मतलब ये बहुत पतला नहीं है, मोटा ही है, जितना आपकी ये पूड़ी होती है उससे ज़्यादा थोड़ा। उसके बाद हमने इसकी कटिंग कर ली है और अब हम इसको अच्छे से निकाल लेंगे। तो सारा चलो इस तरीके से, इस तरीके से जो भी हमारी साइड साइड की कटिंग थी वो उसको भी हमने अलग कर लिया है और अच्छे से इस तरीके से सारा हम ऊपर कर लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक ले लिया है कढ़ाई, उसमें मैं ऐड कर रही हूँ ऑयल। तो ऑयल आप देख सकते हो मैंने बहुत ज़्यादा नहीं डाला है, इतने ऑयल में काफ़ी अच्छे से हो जाता है। तो यहाँ पर मैं इस तरीके से एक एक करके थोड़ा सा दूर दूर इस तरीके से डाल दूँगी सारे। तो आप चाहे तो कितना भी क्राउड कर सकते हो कढ़ाई में, क्योंकि ये बिल्कुल भी चिपकने वाला नहीं है, मेरा तो कभी भी नहीं चिपकता है। मार्केट का मैं देखती हूँ कि एक के ऊपर एक चिपके हुए रहते हैं जब कभी आप उठाओ खाने के लिए, पर इस तरीके से आप बनाओगे तो बिल्कुल भी नहीं चिपकता है। और आप इस तरीके से इसको जब हल्का सा हो जाए तब आप इसको इस तरीके से चला दीजिए, सारे आपके जो भी हैं अलग हो जाएंगे एक एक करके। तो आप लोग अभी देख सकते हो सारे अलग हो चुके हैं, ये देखिए बिल्कुल अलग हो चुके हैं, बिल्कुल भी नहीं चिपके हैं। और अब हमें इन्हें गोल्डन ब्राउन करना है। आप लोग देख सकते हो कि हल्के हल्के से ये गोल्डन होना शुरू हो गए हैं। तो अब देखिए इस कंडीशन में इतना गोल्डन होने तक मैं इनको तलूंगी और वापस निकाल लूँगी। तो मैंने एक प्लेट में टिश्यू पेपर रख लिया ताकि इसका जो भी एक्सेस ऑयल है वो सारा निकल जाए और अच्छे से मैं इसका जो भी ऑयल है निकाल के सारा मैं इस तरीके से डाल लूँगी प्लेट में। और चलिए अभी हम एक बार और फ्राई कर लेते हैं जो हमारे बचे हुए हैं। तो इस तरीके से मैंने फिर से सारे जो भी थे मेरे ऐड कर दिए हैं मैंने, और अब इनको भी मैं अच्छे से गोल्डन होने तक अच्छे से इनको तल लूँगी। तो पास से देख सकते हो आप लोग, बिल्कुल भी नहीं चिपके हुए हैं, एक के ऊपर एक सारे हट गए हैं। और आप देख सकते हो आप लोग इतना मैं गोल्डन करती हूँ, उसके बाद में इस तरीके से मैंने निकाल लिया है। तो अब मैं बनाऊंगी चाशनी। तो चलिए देखते हैं चाशनी के लिए मैंने किस तरीके से प्रिपरेशन की है। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक कप शुगर लिया है, तो थोड़ा बड़ा कप था आप लोग देख सकते हो। उसके बाद मैं उतना ही पानी ऐड कर दूंगी और इसका अच्छे से चीनी घुलने तक वेट करूंगी। अच्छे से आप इस तरीके से चलाते रहिए। इसके बाद मैं इसमें कुछ केसर के जो धागे होते हैं वो ऐड कर दूंगी। कलर के लिए ऑप्शनल है ये पूरा। इसके बाद में मैंने यहाँ पर छोटी इलायची ली थी, उसको कूट के अच्छे से मैंने डाल दिया। तो इलायची आप ज़रूर ऐड करिए, टेस्ट अच्छा आता है इससे। तो देख सकते हो इतने सारे बन के रेडी हुए हैं, ये थोड़ा गहरा है और चाशनी भी बन के हमारी रेडी हो चुकी है। उसके बाद मैंने यहाँ पर अच्छे से जो भी हमारे पारे थे उनको इस तरीके से डाल लेंगे और अच्छे से इसमें कोटिंग कर देंगे शुगर की। तो प्रॉपर अच्छे से नीचे तक आपको इसको इस तरीके से चलाना है और अच्छे से परफेक्ट कोटिंग हो गई है, आप लोग देख सकते हो। तो बहुत ज़्यादा शुगर इसमें नहीं मैंने लिया था, इतना ही मीठा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा मीठा हो जाता है तो नहीं अच्छा लगता है। तो फेस्टिवल में आप इसको बनाकर ज़रूर इंजॉय करिए, बच्चों को घर का हेल्दी खाना दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पर, bye bye and take care.